Hi everyone, कैसे हो आप सभी लोग? I hope आप लोग अच्छे होंगे। मैं हूं Rahul Jaiswal एंड स्वागत करता हूं आप सभी का एक बार फिर हमारे यूट्यूब चैनल JR Tutorials में। फ्रेंड्स, आज अगेन आपके सामने एक मोस्ट इंपॉर्टेंट केमिस्ट्री का lecture video लेकर आ चुका हूं दोस्तों, जिसमें आज के दिन हम लोग पढ़ने वाले हैं हमारे 11th standard के लिए केमिस्ट्री सब्जेक्ट का जो हमने चैप्टर नंबर 1 की ऑलरेडी शुरुआत कर दी थी दोस्तों, जिसका नाम है some basic concept of chemistry. आज हम इसका लेक्चर नंबर 2 आपके लिए लेकर आ गए हैं, जो कि अगेन एक बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट lecture video होने वाला है। तो दोस्तों सबसे पहले आपको कुछ चीजें बताना चाहूंगा, जैसे कि आप जानते हो इस वक्त जो है जो वीडियो मैं बना रहा हूं जस्ट इसके पिछले दिन, ठीक है, सीईटी का जो एग्जाम हमारा होने वाला था, आप जानते हो दोस्तों कि टेंथ के बाद आप लोग इलेवेंथ का एडमिशन लेने के लिए सीईटी का एग्जाम देने वाले थे। तो जो सीईटी का जो एग्जाम है उसको कर दिया गया है कैंसिल। आप सभी जान गए होंगे, कल मैंने लाइव सेशन भी किया था, आपको इन्फॉर्म कर दिया कि सीईटी का एग्जाम कैंसिल हो गया। हमने बहुत मेहनत की इस चीज के लिए कि यार आप सभी को मैं सीईटी के वीडियोस पढ़ाने के लिए एक्स्ट्रा रात को जाग जाग के आपके लिए वीडियोस बनाता था। लगातार 15 दिन हमने वीडियोस अपलोड किए आपके सीईटी के लिए, लेकिन वो मेहनत जो हो ना दोस्तों वो थोड़ी सी काम नहीं आई। यानी कि यार हमारा तो हाथ में होता नहीं है, गवर्नमेंट हम लोग है नहीं, हम लोग तो नॉर्मल टीचर्स है, तो हम अपना काम करते हैं, लेकिन गवर्नमेंट ने कैंसिल कर दिया ड्यू टू सम रीजन कि आईसीएसई एंड सीबीएसई बोर्ड ने अपोजिशन किया, हाईकोर्ट में केस चल रहा था, हाईकोर्ट में हाईकोर्ट ने सीधा बोल दिया कि आप सीईटी का एग्जाम नहीं कैंसिल नहीं कंडक्ट करवा सकते, तो कैंसिल हो गया। ठीक है, चलो ये बात हो गई। अब आपका एडमिशन जो होगा इलेवंथ स्टैंडर्ड में वो डायरेक्ट प्रोसेस के थ्रू होगा, यानी कि जो आपका मार्क्स मिलता है आपको, जो डायरेक्ट टेंथ में जो आपका रिजल्ट मिला होगा उसके हिसाब से एडमिशन हो जाएगा। तो मतलब सब नॉर्मल हो गया, सब नॉर्मल हो गया, आप इलेवंथ में एडमिशन ले लोगे। तो अगर आप साइंस स्ट्रीम चूज करोगे तो आपको क्या पढ़ना पड़ेगा, फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ्स, बायोलॉजी। तो आपको मैं बता दूं केमिस्ट्री ऑलरेडी हमने शुरुआत कर दी है। फिजिक्स के वीडियो, फिजिक्स के वीडियोस, बायोलॉजी के वीडियो, ये दो सब्जेक्ट के वीडियोस हमारे चैनल पे ऑलरेडी प्रेजेंट है। आपको बस हमारा जो प्लेलिस्ट का जो सेक्शन है वो चेक करना होगा, क्योंकि हमने ऑलरेडी पिछले साल ही बहुत सारे वीडियोस बना दिए थे इलेवंथ स्टैंडर्ड के लिए, क्योंकि हमारा मेन जो मोटो था वो सेवन्थ एट नाइन टेंथ तक था, लेकिन हमने इलेवंथ के लिए भी बहुत सारे वीडियोस पहले ही बना दिए थे, क्योंकि यार हमारा जो मेन फोकस है वो बड़े बच्चे भी है। ऐसा नहीं है कि सिर्फ छोटे बच्चों को हमने टारगेट किया था, क्योंकि मेन हम, हम लोग का जो शुरू किया था हमने, वो हमने इस प्रकार किया था कि छोटे बच्चों को कोई देखता नहीं है, इसलिए हमने शुरू किया था। लेकिन मेन जो है मेरा, आपको पता है मेरा बैकग्राउंड इंजीनियरिंग बैकग्राउंड है, तो मेन तो मेरा बड़े बच्चों को ही है, मैंने एज ए प्रोफेसर भी पढ़ाया हुआ है इंजीनियरिंग स्टूडेंट्स को, तो मेरा मेन जो है बड़े स्टैंडर्ड के बच्चों ही है, लेकिन धीरे धीरे आएंगे, दुरुस्त आएंगे, बहुत तेजी से आएंगे, लेकिन आएंगे जरूर, टेंशन मत लेना। तो आपको मैं बता दूं कि फिजिक्स के वीडियोस हमारे चैनल पे आपको मिल जाएंगे, पूरा प्लेलिस्ट हमने बना के रखा है, बहुत सारे चैप्टर्स पहले से ही बना के रखे हैं, अच्छे से एक्सप्लेन किया हुआ है। बायोलॉजी के उसी प्रकार के वीडियोस आपको देखने मिल जाएंगे हमारे चैनल पर, और कुछ नए वीडियोस भी अभी हम लोग कंटिन्यूसली बनाएंगे, जैसे कि आज केमिस्ट्री का बना रहा हूं, लेक्चर नंबर 2 चालू हो गया, और मैथ्स के भी वीडियोस भी आपको जल्द से जल्द एक दो दिन के अंदर देखने मिल जाएंगे। ठीक है, लेकिन आपको बस सपोर्ट करना है हमें, क्योंकि हमने ये जो चीजें शुरुआत जो की है दोस्तों, हमने ये जो चीजें आपको डालना शुरू कर दिया है, ये लोगों तक पहुंचाना आपका काम है कि यार हमने तो आपके लिए बनाना शुरू कर दिया, लेकिन यार लोगों तक पहुंचाओ, इलेवंथ स्टैंडर्ड के स्टूडेंट जो भी अभी एडमिशन लेंगे साइंस में, उन तक ये वीडियो पहुंचाओ ताकि वो लोग अच्छे से पढ़ाई कर पाए। ठीक है, तो चलो शुरुआत करते हैं। पिछले लेक्चर में आपको बता दूं कि हमने पढ़ा था क्या था। लेक्चर नंबर 1 में हमने डिस्कस किया था कि बहुत सारे टाइप के केमिस्ट्री होते हैं, अलग अलग तरीके के केमिस्ट्री होते हैं, वो हमने डिस्कस किया था। फिर केमिस्ट्री में क्या क्या पैटर्न होता है वो हमने डिस्कस किया था। फिर क्या होता है, मेटल्स क्या होता है, नॉन मेटल्स क्या होता है, ये सभी चीज nature of the chemistry discuss किया था, ठीक है ना। फिर ये बहुत सारी चीजें हमने ऑलरेडी डिस्कस की थी, लेकिन आज जो सबसे पहले हम लोग को डिस्कस करना है दोस्तों वो है स्टेट्स ऑफ मैटर। तो ये बहुत ही बेहतरीन टॉपिक है, आप सभी जानते हैं दोस्तों, there are generally three states of matter. तो वो क्या होता है थोड़ा सा आपको रोशनी डालने की कोशिश करूंगा। और आज का वीडियो जो है ना दोस्तों बहुत बड़ा नहीं बनाने वाला, क्योंकि थोड़ा सा हेल्थ इशू है, गले का इशू चल रहा है, तो छोटा वीडियो आज का होगा। लेकिन जैसे ही थोड़ा सा गला इंप्रूव हो जाएगा तो आपको लंबे लंबे हाफ एन आवर के वीडियोस भी देखने मिलेंगे, कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन आज थोड़ा थोड़ा छोटा सा एडजस्ट कर लो, क्योंकि बहुत सारे वीडियोस ऑलरेडी आज बना चुका हूं मैं सेवन्थ एट नाइन्थ के लिए, तो इलेवंथ तक बनाते बनाते आपको बुरा नहीं फील होना चाहिए दोस्तों, इसके लिए मैं आज वीडियो बना रहा हूँ। नहीं तो मेरा आज ये था कि आज मैं ना वीडियो बनाऊँ, आज आराम करूँ, ऐसा प्लान था। लेकिन मैंने सोचा कि चलो थोड़ा सा तो बना देते हैं, एटलीस्ट दस मिनट का तो बच्चा पड़ेगा, इसलिए मैं वीडियो बना रहा हूँ दोस्तों। क्लियर है? तो स्टेट्स ऑफ मैटर की बात करें, generally there are three states of matter, ये आप सभी जानते होंगे। एक होता है आपका सॉलिड स्टेट, दूसरा जो होता है लिक्विड होता है, और तीसरा जो होता है गैस होता है। ये तीन generally main states of matter होते हैं। आप सभी जानते हो कि बहुत सारे ऐसे सामान है, बहुत सारी ऐसी वस्तु है, ऑब्जेक्ट है, मेटल्स है, नॉन मेटल्स है, जो भी हमने पढ़ा है ऑलरेडी। ये जो चीजें हैं, बहुत सारी चीज सॉलिड भी होती है, बहुत सारी चीज लिक्विड भी होती है, बहुत सारी चीज गैसेस भी होती है। लेकिन ये जो सॉलिड है, थोड़ा जानकारी अगर लेंगे, थोड़ा सा फ्लैशबैक में जाते हैं, यानी नाइन टेंथ में जो हमने कंसेप्ट पढ़ा था उसकी तरफ जाएंगे, तो ये जो ये सॉलिड जो होता है ना, इसमें आप एक चीज समझ लो, इसमें जो इंटरमॉलिक्यूलर फोर्सेस ऑफ अट्रैक्शन जो होता है, इंटरमॉलिक्यूलर फोर्सेस ऑफ अट्रैक्शन बोलते हैं इसको। तो इसके अंदर जो इंटरमॉलिक्यूलर फोर्स ऑफ अट्रैक्शन होता है वो काफी ज्यादा हाई होता है, या फिर आप बोल लो स्ट्रांग होता है, काफी ज्यादा हाई होता है या फिर स्ट्रांग होता है। वही अगर मैं एक लिक्विड की बात करूं तो उसमें इंटरमॉलिक्यूलर फोर्सेस ऑफ अट्रैक्शन जो होगा ये होता है मॉडरेटली स्ट्रांग। मॉडरेटली स्ट्रांग का मतलब होता है कि बहुत ज्यादा स्ट्रांग नहीं है, कंपेयर टू सॉलिड वाला उससे कम रहेगा। और तीसरा जो है आपका गैस, इसमें तो इंटरमॉलिक्यूलर फोर्सेस ऑफ अट्रैक्शन जो रहता है वो काफी वीक रहता है। क्या रहता है? कमजोर होता है, वीक होता है। तो इससे फर्क क्या पड़ता है? अब आप सॉलिड आप देखोगे तो समझ लो एक बॉक्स है, ये सॉलिड होगा, तो इसके अंदर जो मॉलिक्यूल्स प्रेजेंट है, जो एटम्स प्रेजेंट है, ये एक दूसरे से बहुत टाइटली चिपके हुए, बहुत ही ज्यादा टाइटली चिपके हुए, यानी उसके बीच में आपको कोई गैप नहीं दिखेगा, क्योंकि इंटरमॉलिक्यूलर जो फोर्स है ये बहुत ज्यादा स्ट्रॉन्ग है एक दूसरे से, फोर्सेस ऑफ अट्रैक्शन जो है बहुत ज्यादा स्ट्रॉन्ग है। लेकिन वही कोई अगर लिक्विड रहे, समझ लो ये आपका लिक्विड है, कोई पानी का बूंद गिरा हुआ है, ठीक है, समझ लो पानी का बूंद गिरा हुआ है, तो इसमें जो पार्टिकल्स प्रेजेंट रहेंगे, इतनी इसमें जो मॉलिक्यूल्स रहेंगे थोड़े दूर दूर रहेंगे। क्यों? क्योंकि इसके अंदर जो मॉलिक्यूल के जो इंटरमॉलिक्यूलर फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है वो थोड़े कमजोर है, थोड़े कमजोर यानी मॉडरेटली स्ट्रॉन्ग, कम है थोड़े। लेकिन अगर वही कोई गैसेस का मॉलिक्यूल है, समझ लो इसमें इतना गैस है, तो इसके अंदर हो सकता है एक इधर हो तो एक इधर हो, एक इधर हो, एक इधर हो, मतलब बहुत ज्यादा गैप में रहेंगे, क्योंकि इनके बीच में कोई भी अट्रैक्शन नहीं है, बहुत वीक अट्रैक्शन है। तो इसके लिए गैस बहुत दूर दूर तक फैल जाते हैं, सॉलिड जहां रहेगा वहीं पर रह जाता है, लिक्विड थोड़ा सा ही फैलता है, इधर गिरा पानी तो उधर तक चला जाएगा, लेकिन उतना नहीं होता है। क्लियर है, समझ में आ गया? तो यही था आपका स्टेट्स ऑफ मैटर। उम्मीद करता हूं कि ये चीज आपको समझ में आ गया होगा कि what do you mean by states of matter. एक और चीज होता है कि सॉलिड के कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स की अगर बात करें, सॉलिड के पास जो होता है दोस्तों वो होता है डेफिनाइट शेप।
अगर मैं बात करूं solid have a definite shape, बहुत ज्यादा क्या होता है, डेफिनाइट शेप इसके अंदर प्रेजेंट होता है, ठीक है। और फिर वही बात करूं मैं लिक्विड की, तो लिक्विड के अंदर भी हो सकता है एक शेप हो, लेकिन वो शेप किसका लेगा, जो भी कंटेनर में आप डालोगे। जैसे कि आप बॉटल में डालोगे तो लिक्विड बॉटल का शेप ले लेगा। वही आप, अ, गैस की बात करें तो उसमें कोई भी शेप नहीं होता है, गैसेस में कोई भी शेप नहीं होता, जो कंटेनर में रखोगे, अ, वो ऑटोमेटिकली उसके अंदर वो घूमता रहता है, यानी कि कोई भी डेफिनाइट उसका शेप जो है वो नहीं होता है, ठीक है। तो ये तो बात हो गई आपके सॉलिड, लिक्विड और गैसेस की। तो उम्मीद करता हूं कि ये चीज आपको समझ में आ गया होगा, क्लियर है। और ये जो तीनों स्टेट्स ऑफ मैटर है ये कन्वर्टिबल भी होते हैं, यानी कि एक चीज और होता है कि अगर आप चाहो तो आप कोई भी सॉलिड वाला चीज जो होगा उसको लिक्विड बना सकते हो, या फिर कोई भी लिक्विड वाला जो चीज होगा उसको आप गैस भी बना सकते हो। सबसे बेस्ट एग्जांपल याद रखने के लिए रखना दोस्तों, आइस का फॉर्मेशन। आइस क्या है, बर्फ का टुकड़ा क्या है, एक सॉलिड है, एक कड़क चीज है, सॉलिड है, लेकिन आप उसको पिघला दोगे, थोड़ा सा मेल्ट कर दोगे तो वो क्या बन जाएगा, पानी बन जाएगा, यानी लिक्विड बन जाएगा। वही उसको थोड़ा सा आप और गर्म कर दो तो वो क्या बन जाएगा दोस्तों, वेपर बन जाएगा, यानी गैस बन जाएगा। यानी कि ये एक बेस्ट एग्जांपल है याद रखने के लिए किस प्रकार हम स्टेट्स ऑफ मैटर को भी एक दूसरे से स्टेट्स में इंटरचेंज कर सकते हैं, कन्वर्ट कर सकते हैं, यानी solid gets converted into liquid, liquid gets converted into gas. इसका उल्टा भी किया जा सकता है। वही आप वेपर को थोड़ा सा ठंडा कर दो तो वो बन जाएगा पानी, पानी को और ठंडा कर दो तो बन जाएगा आइस। तो इस हिसाब से आप इसको कन्वर्ट भी कर सकते हो। ये कुछ बेसिक कंसेप्ट है जो आपको याद रखना है, क्लियर है, याद रहेगा ये चीज। उम्मीद करता हूं कि आपको समझ में आ गया होगा। अब नेक्स्ट हेडिंग के ऊपर आ जाते हैं जिसका नाम है properties of matter and their measurement, यानी कि आप किस प्रकार जो प्रॉपर्टीज होती है ना, ठीक है ना, मैटर की, उसको हम लोग, अ, कैसे देखते हैं, क्या-क्या प्रॉपर्टीज है और उसके मेजरमेंट कैसे कर सकते हैं। ये हमारा सु-, दूसरा टॉपिक है। आज बहुत बड़ा नहीं लूंगा लेक्चर, जैसे स्टार्टिंग में ही बोला, थोड़ा सा हेल्थ इशू की वजह से, लेकिन कुछ कुछ चीजें आपको बता के जाऊंगा। तो ये अगला टॉपिक देख लेते हैं, ठीक है, जिसका नाम है प्रॉपर्टीज ऑफ मैटर। चलो हेडिंग डाल देते हैं पहले, properties of matter and properties of matter and their measurement, ठीक है, ये हो गया हमारा heading, properties of matter and their measurement. तो देखो मैटर की आपको पता है डेफिनेशन क्या होता है, anything that occupy space is called as the matter. लेकिन उसके कुछ प्रॉपर्टीज भी होते हैं, तो ऐसे बहुत सारे प्रॉपर्टीज होते हैं। और आप एक चीज जानते होंगे कि प्रॉपर्टीज एक जैसे नहीं होते, अलग-अलग तरीके से होते हैं। कुछ प्रॉपर्टीज ऐसे होते हैं जिसको हम लोग बोलते हैं फिजिकल प्रॉपर्टी, कुछ प्रॉपर्टीज ऐसे होते हैं जिसको हम लोग बोलते हैं केमिकल प्रॉपर्टी। यानी कि जनरली देखा जाए तो दो टाइप के प्रॉपर्टीज को हम लोग ज्यादा कंसिडर करते हैं जब भी हम लोग केमिस्ट्री के बारे में पढ़ते हैं। तो पहली बात तो अगर मैं फिजिकल प्रॉपर्टीज की बात करूं, फिजिकल प्रॉपर्टीज का मतलब क्या होता है, देखो तो फिजिकल प्रॉपर्टी एक ऐसा प्रॉपर्टी होता है, कोई भी चीज को अगर हम बाहर से देख रहे हैं, जैसे एक मैंगो है, आम, ठीक है, आम को अगर मैं बाहर से देख रहा हूं तो मैं क्या बोलूंगा कि ये आम ग्रीन दिख रहा है, तो मैं बोलूंगा ये कच्चा आम है। पका हुआ दिख रहा है, पका हुआ मतलब सॉरी माफ कीजिएगा, येलो कलर या फिर रेडिश कलर का दिख रहा है तो मैं बोलूँगा ये पका हुआ आम है, ठीक है। तो यानी कि जो भी चीज हम लोग को एक्सटर्नल अपीयरेंस से पता चलता है, बाहर से देखने में जो भी चीज हम लोग को पता चलता है उसके बारे में हम लोग एक उसका एक प्रॉपर्टी बना लेते हैं, एक राय बना लेते हैं, ठीक है। तो वो तो हो गया आपका क्या, फिजिकल प्रॉपर्टी यानी एक्सटर्नल प्रॉपर्टी। लेकिन एक और चीज होती है जिसको हम लोग बोलते हैं केमिकल प्रॉपर्टी। तो केमिकल प्रॉपर्टी एग्जैक्टली क्या होता है? तो केमिकल प्रॉपर्टी मतलब क्या हो गया, अगर हम लोग अंदर से देखें, कोई भी चीज को अंदर से समझ रहे कि यार उसके अंदर वाकई में क्या कंस्टिट्यूएंट प्रेजेंट है। जैसे कि अगर मैं बात करूं कोई भी चीज एग्जांपल के तौर पर ले लो, दूध ले लो, मिल्क है आपको पता है, तो मिल्क के अंदर आपको पता है एक प्रोडक्ट होता है जिसको हम लोग बोलते हैं लैक्टोज, एक केमिकल प्रेजेंट होता है लैक्टोज, ठीक है। वही अगर मैं दही ले लूँगा तो दही के अंदर, क्योंकि वो मिल्क दूध है, मिल्क आपका क्या है, दूध है, लेकिन जो दही है कर्ड, वो भी दूध से बना बना हुआ ही चीज है ना, लेकिन उसके अंदर कुछ और प्रेजेंट है जिसको हम लोग बोलते हैं लैक्टिक एसिड। यानी कि आपने जब देखा कि पहले वो दूध था तो लैक्टोज था, लेकिन जैसे वो दही बन गया वो बन गया लैक्टिक एसिड। यानी कि कुछ तो उसके अंदर क्या हो गया, केमिकल चेंजेस हो गया कि लैक्टोज आपका कन्वर्ट होकर क्या बन गया, एक एसिड बन गया, लैक्टिक एसिड बन गया। तो यही जो कन्वर्जन हो रहा है उसी चीज को क्या बोलते हैं हम लोग, केमिकल रिएक्शन। और केमिकल रिएक्शन से ही डिटरमाइन होता है उसकी प्रॉपर्टी यानी कि केमिकल प्रॉपर्टी। तो मिल्क को कोई पूछेगा मिल्क के अंदर क्या है बता, बोलेगा लैक्टोज है। दही के अंदर क्या है, बोलने का लैक्टिक एसिड है। तो हुआ ना उसका केमिकल प्रॉपर्टी अलग, कि दूध का केमिकल प्रॉपर्टी अलग है, दही का केमिकल प्रॉपर्टी अलग है। दिखने में तो भले दूर से दिखा दो तो हम लोग को पता नहीं चलेगा कि कौन सा दूध है कौन सा दही है, फिजिकल तौर पे बोल रहा हूं। अगर आपको कोई दूर से दिखा दे कि ये दूध देख लो और ये दही देख लो, बताओ इसमें से कौन सा दूध है कौन सा दही है, तो आप नहीं बता पाओगे दूर से देख के, क्योंकि आपको सफेद सफेद ही दिखेगा दोनों, ठीक है ना। जब तक करीब से देखोगे, टच करके देखोगे तो शायद पता चल जाए, लेकिन जब आप उसको केमिकल पॉइंट ऑफ व्यू देखोगे या फिर खा के देखोगे तो शायद आपको अलग पता चलेगा, ठीक है ना। लैक्टोज है, लैक्टिक एसिड है, बिकॉज ऑफ जो भी चीजें हैं जो मैंने आपको बताई। क्लियर है? तो उम्मीद करता हूं कि ये चीज आपको समझ में आ गई होगी। और केमिकल प्रॉपर्टीज में बहुत सारी चीजें आ जाती है। अगर मैं बात करूं, देखो फिजिकल प्रॉपर्टीज जो होती है ना, जैसे कि अगर मैं बात करूं उसमें बहुत अलग अलग चीजें आ जाती है कि बाहर से दिखने में उसका कलर कैसा है, उसकी खुशबू कैसे आ रही है जिसको ऑर्डर बोलते हैं, उसका मेल्टिंग पॉइंट क्या है, उसका बॉइलिंग पॉइंट क्या है, उसका डेंसिटी क्या है, ये सभी चीज को माना जाता है फिजिकल प्रॉपर्टीज में। वही केमिकल पॉइंट ऑफ व्यू बात करेंगे तो केमिकल प्रॉपर्टीज में बहुत सारे चेंजेस आ जाते हैं, जैसे कि क्या इसका केमिकल चेंज हो रहा है, क्या इसके अंदर कौन सा टाइप का रिएक्शन हो रहा है, क्या ये एक्सोथर्मिक है कि एंडोथर्मिक है, क्या ये रिवर्सिबल प्रोसेस है, ये सभी चीज हम लोग देखते हैं। तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं दोस्तों, क्या बोलते हैं, एक तरीके से केमिकल प्रॉपर्टीज बोलते हैं। क्लियर है? तो उम्मीद करता हूं कि ये चीज भी आपको बहुत ही इजीली समझ में आ गया होगा। क्लियर है दोस्तों? तो बस दोस्तों आज का जो लेक्चर है मैं इतना ही रखना चाहूंगा, क्योंकि जैसे मैंने बोला थोड़ा सा हेल्थ इशू है, बहुत ही ज्यादा स्ट्रगल करना पड़ रहा है मुझे ये वीडियो बनाने में, लेकिन प्लीज मुझे आज के लिए माफ कर देना। कल से आपको रेगुलर वीडियोस कंटिन्यूसली देखने मिलेगा। बाकी सब्जेक्ट्स के ऑलरेडी फिजिक्स और बायोलॉजी के बहुत सारे चैप्टर्स के वीडियो ऑलरेडी अपलोडेड है, तो प्लीज चेकआउट करते रहो प्लेलिस्ट को, आपको पता चल जाएगा। लेकिन आज का वीडियो बस इतना ही। Thank you so much for watching. Please support बनाए रखना, बहुत सारे कंटेंट आपको इस चैनल के थ्रू मिलने वाली है। लेकिन आज के लिए इतना ही, कंटिन्यू करेंगे अगले लेक्चर में, लेक्चर नंबर थ्री में, चिंता बिल्कुल नहीं करना है, ठीक है। तो ये वीडियो आपको कैसा लगा है प्लीज हमें कमेंट करके बताइएगा, अपनी राय और सजेशन जरूर से दीजिएगा। वीडियो अगर पसंद आया है, अच्छा लगा है दोस्तों, तो प्लीज वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर जरूर से कर देना अपने सारे इलेवंथ स्टैंडर्ड के जो फ्रेंड्स होंगे जो भी साइंस स्ट्रीम से पढ़ना चाहते हैं उन तक ये वीडियो जरूर से पहुंचा देना दोस्तों, बहुत ही अच्छा लगेगा, ठीक है। तो शेयर कर देना अपने सारे फ्रेंड्स एंड रिलेटिव्स को, एंड साथ ही में अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से चैनल को सब्सक्राइब कर देना, साथ में एक बेल आइकन होता है उसको हिट कर देना ताकि फ्यूचर में हम कोई भी वीडियोस को अपलोड करेंगे तो आप लोग को नोटिफिकेशन मिलती रहेगी, ठीक है फ्रेंड्स। तो मिलते हैं हमारे अगले वीडियो में, ये वीडियो देखने के लिए thank you and good bye.